अब दूध, दही और लस्सी के खाली पैकेट जमा करने पर नकद इनाम मिलेगा। दरअसल ये अभियान राजधानी शिमला में नगर निगम ने SJVNL के साथ मिलकर शुरू किया है। SJVNL के आइडिया से नगर निगम ने शहर से सिंगल यूज प्लास्टिक हटाने के लिए ये अभियान शुरू किया है। इसमें आम शहरी से लेकर वार्ड पार्षद तक अपना योगदान दे सकेंगे। नगर निगम के अनुसार सिंगल यूज प्लास्टिक इकट्ठा करने पर वार्डों को दो लाख रुपए तक का नकद इनाम दिया जाएगा, जो वार्ड में विकास कार्य पर खर्च किया जा सकेगा। जो वार्ड दूध, दही और लस्सी के 50 किलो पैक नगर निगम के पास जमा करवाएंगे, उन्हें एक लाख रुपए नकद इनाम दिया जाएगा और 100 किलो सिंगल यूज प्लास्टिक जमा करने पर दो लाख रुपए इनाम मिलेगा। महापौर सुरेंद्र चौहान ने इस अभियान की शुरुआत करते हुए शहरवासियों से अभियान में हिस्सा बनने और शिमला को साफ सुथरा बनाने की अपील की है। बता दें कि राजधानी में यहां आने वालों की हर पल भीड़ रहती है, वहीं पर्यटकों का भी काफी जमावड़ा लगा रहता है। आलम यह हो जाता है कि शहर से रोजाना टनों के हिसाब से कूड़ा उठाया जाता है। वहीं पहाड़ी जंगलों में घूमने के नाम पर पर्यटक भी गंदगी फैलाते हैं, जिसको देखते हुए नगर निगम ने ये फैसला लिया है। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टाग्राम पेज himachal.kesari।